इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जी हाँ, Class 6th Geography का चैप्टर चैप्टर है, Motions of the Earth अर्थ मूव करता है जी हाँ, अर्थ में दो तरह के मोशन्स हो दें कौन-कौन से है, Revolution और Rotation दो ही मोशन्स हैं, लेकिन दोनों ही मोशन्स सरदर्द है क्यों? क्योंकि दुनिया में जो भी हो रहा है दिन हो रहा है, रात हो रहा है, गर्मी आ रही है विंटर सारह है, सारी चीज़े जो बारिश हो रही है सब कुछ सब कुछ जितना जो भी होता है दुनिया में, सारा सब कुछ इन ही motions के कारण होता है, ठीक है, तो basically जैसे मैंने आपको बताया है कि अर्थ में दो तरह के motions होते हैं, the earth has two types of motions, what are those two types of motions, तो first is rotation, rotation मतलब क्या होता है, axis बताया था हमने पिछले चाप्टर में सारा सब क सब कुछ basics में पढ़ा था कि axis क्या होते, poles क्या होते, वगेरा वगेरा सब कुछ, तो earth अपने axis पे, axis ऐसा है, नहीं, axis ऐसा है, tilted है na axis, तो earth अपने axis के उपर खुद rotate करता है, ठीक है, पहली चीज, पहला motion क्या हो गया, rotation of the earth, आये समझाते हैं, तो ये देखो, ये बहुत नाम है sun, ठीक है, s-o-n-e-s-u-n वाला sun, ठीक, तो मैं सूरज हु मान लो, अब दूसरा जो motion होता है, किसका, earth का, तो दूसरा motion होता है, revolution वाला, ठीक है, revolution क्या होता है, revolution समझना, revolution मतलब earth इस तरह से क्या करता है, sun के around revolve करता है, ठीक है, sorry, ये revolve करता है, तो अब ऐसा नह तो revolve नहीं करेगा, revolve करेगा, तो rotate नहीं करेगा, देखो, जब sun क्या करता है, जब earth क्या करता है, rotate करता है, अपने axis पे, तो ये इस से दिन और रात होती, क्योंकि sun, sunlight जिदर जाएगी, उदर दिन उदर, और जहां नहीं जाएगी वहारा तो ये दिन और रात हो गई, ठी revolution जो होती है, तो वो इस तरह से जब क्या होता है, अर्थ पूरी तरह से revolve करता है, किसको मैं sun हूँ, मैंने बताया था, ठीक है, जब sun को revolve करता है, तो वो revolution कहलाती है, जब चारो तरफ घूम के आता है, और ये कितने time period में करता है, तो एक साल में करता है, एक साल में आप आप आपिस वहीं पर आ जाते हो घूम के तो यह होता है revolution revolution और rotation दोनों चीज़े एक साथ चलती रहती है इस तरह से ठीक है यह था revolution और rotation और यही है पूरे chapter में बस पूरे chapter में इसके लाब और कुछ नहीं है तो यह जो video था एक basic introduction video था जो मुझे आपको बताना था कि हाँ क्या है इस chapter में इस chapter में rotation और revolution के बारे में है अब जैसे मैं आप से कहा कि दिन और रात rotations होती है जो seasons होते हैं वो revolution से होते हैं तो इन्हें हम in detail समझेंगे एक video lecture में पूरा chapter complete होने वाला इस सारी चीज़े फिर क्या है orbit orbit क्या होता है वो समझाओंगा मैं आपको summer solustus winter solustus ठीक है equinox तो यह सारी चीज़ें जो है यह हम क्या करने वाले हैं next video lecture में एक साथ पढ़ेंगे और उसके बाद में NCRT solutions questions तो आपके पास भी है answers नहीं है answers का हम मिलेंगे answers मेरे पास मिलेंगे तो next video lecture में हम इसके answers discuss कर लेंगे fine तो यह सारा सब कुछ हमारे chapter में हम पंडे वाले हैं एक basic introduction में मैं आपको बता दिया कि क्या है chapter में okay तो अब मिलते हैं next video lecture में किसी प्रकार के doubt है तो feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much